सीएम ट्विटर हैंडल से महत्वपूर्ण न्यूज़ आई है सीईटी के बारे में। कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के परिणामों के बाद ग्रुप सी की नौकरियों का नोटिफिकेशन निकाला जाएगा, यानी कि अब ये उम्मीद बन चुकी है ग्रुप सी की भर्तियाँ जल्द ही होने जा रही हैं। और सीएम साहब कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि ग्रुप सी की नौकरियाँ घोषित होने के बाद ग्रुप डी का सीईटी होगा, ताकि ग्रुप सी में चुने गए लोग ग्रुप डी की परीक्षा में न जाए, यानी कि बार बार परीक्षा न देनी पड़े। जो एक बार एम्प्लॉय बन गए हैं वो डी में क्यों जाएँगे, इसलिए पहले ही ये नोटिफिकेशन जारी करने की बात कही गई है। लेकिन होना ये चाहिए कि ग्रुप सी की जो नौकरियाँ जल्दी से निकल कर और वो उसकी पूरी जो प्रोसीजर है वो फाइनल करनी चाहिए, उसके बाद ही ग्रुप डी का नहीं भरेंगे कैंडिडेट, नहीं तो वो भी सी ई टी जो ग्रुप डी का है वो भी सभी कैंडिडेट भरेंगे। और यहाँ ग्रुप सी के चालीस हज़ार पदों पर भर्ती की खबर है, इसका ऐलान सीएम ने किया है। उन्होंने कहा कि ग्रुप सी के पदों की भर्ती सीईटी जो हो चुकी है उसका रिजल्ट शीघ्र ही घोषित करके लगभग चालीस हज़ार पदों का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। और इसके अलावा ग्रुप डी के पदों की भर्ती के लिए भी सीईटी की परीक्षा आयोजित की जाएगी और लगभग सत्रह से बीस हज़ार पदों पर ग्रुप डी की भी भर्ती की जाएगी। और साथ साथ उन्होंने सीईटी एग्ज़ाम की वैधता भी बताया है कि तीन साल है। सीईटी का आयोजन हर वर्ष किया जाएगा और इस टेस्ट की वैधता होगी तीन साल। जो भी अपने नंबर में, मार्क्स में इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं वो भी इस एग्ज़ाम को दोबारा दे सकते हैं।